जो वीडियो इस वक्त आप देख रहे थे उस वीडियो में आपने देखा होगा कि एक सांसत दुसरे सांसत को दम भर कली आ रहा है और भारतिये लोकतंत्र के इतिहास में पहली दफ़े आपने इस सायद वीडियो देखा होगा क्योंकि एक सांसत और दुसरे सांसत के बीच बले ही राजनितिक दूरियां चाहे कितनी भी क्यों न हो जाए लेकिन मर्यादा हर बार देखने को मिलता है लेकिन बीजे पीके एक सांसत ने मर्यादा को तार तार किया है और यह जो गालिया देते सहब आपको दिखाई दे रहे हैं न यह किसी सडक पर खरे होकर किसी गली में खरे होकर किसी चौक चवराहे पर खरे होकर अपने विरोधी सांसत को नई गालिया दे रहे हैं भलकि नए भारत के नए संसत भवन के अंदर बैटके गली आ रहे हैं ज़रा सोचिये संसत भवन के अंदर अगर बास्पा के एक सांसत को भाद्पा का एक सांसत इस तरीके से बोलता है तो आपके जहन में क्या सवाल उठेंगे कि यही नया भारत है क्या जिस बात की चर्चा नरेंद्र मोदी हर बार करते हैं नय भारत का क्या यही नया भारत है कि अपने विरोधी गुठ को सटारुड दल का सांसत खुलेाम संसत भवन के अंदर कहेगा कि तुम भड़वा हो तुम कटवा हो तुम उग्रवादी हो तुम मुल्ला हो तुम आतंगवादी हो आपके जहन में यह सवाल जरूर उठा होगा लेकिन यह स सांसद रमेश विदोरी को इतनी हिम्मत किस ने दी क्या नरेंद्र मोदी अपने सांसदों को यही पाठ पढ़ा रहे हैं कि संसद भवन के अंदर जाकर अपने विरोधी कुट को सांसदों को गल्याओ ओ भी जानते हैं किस मुद्दे पर चंद्रयान 3 के मुद्दे पर भारत के वैग्यानी कोनी इतिहां सरचा चंद्रमा पर पहली बार सौफ्ट लेंडिंग हुई साउथ पोल में चंद्रयान की लेकिन जब बात क्रेडिट लेने की है तो होर लगी है क्रेडिट लेने वालों में और ऐसे में नरेंद्र मोदी और बीजे पी का नाम सबसे अबल दर्जे पर है ये जो बीजे पी के सांसद महोदे जिसे गालियां दे रहे हैं न वो सांसद बासपा के हैं नाम है दानी सली जरा सोचिए दानी सली को जिस तरीके से संसद भवन के अंदर गालियां दी है रमेश वीधूरी ने अब तक अगर कोई वीपक्षी गुटका सांसद होता तो पता नहीं क्या से क्या हो गया रहता सियासत हो रही है अब बयानबादी इस पर सुरू हो गई है लेकिन इस बीच इसी संसद भवन के कभी सदस रहे वो बिहार के पुर मुख्य मंत्री रहे लालू परसाद यादों ने भी अपना गुस्सा जाहिर किया है लालू यादों ने लिखा है सोसल मीडिया के प्रेटफर्म एक्स और फेस्बुक पर परधान मंत्री ने देश की समरिद संसदिये परंपराओं के विरोधे ऐसी विकर्त समाजिक राजनितिक संस्कृतिक को जन दिया है जिसमें इनकी एक सांसद राष्ट पिता गांधी के आतंक वादी का महिमा मंदन करती है पीएम के इसारे पर एक बीजेपी सांसद पारलिया मेंट के अंदर वीपक्च के एक सांसद के लिए जिस अमर्यादित असंसदिया और तुक्ष भासा का परयोग कर रहा है वो घोर आपत्ती जनक है निंदनिये हैं एवं लुक्तंत्रवस समाज के लिए चिंता जनक है या इनका अमरित काल नहीं वलकि विसकाल है जब भारत आजादी का अमरित महत्सो मना रहा हो जब भारत नए भारत की बात कर रहा हो जब देश के परधान मंतरी नरेंद्र मोदी ये कह रहे हो कि नया भारत अब देखने को मिलेगा तो सोचिए नए भारत में क्या अपने विरोधी सांसदों को खोलियाम गालियां देने की इजाज़त सटारुखदल के सांसद को मिलेगी वो भी पारलियामेंट के अंदर जिस तरीके से रमेस विधूरी ने सांसद भवन के अंदर जहां देश भर से जनता के चुने हुए जन तो पता नहीं अब तक क्या कुछ हो गया रहता। लेकिन सवाल अब भी है कि सहब आगे क्या करेंगे। अब दाने सली ने स्पीकर को पत्र लिकर कार्रवाई की मांग की है। देखना पेहदी दिल्चस्प होगा की स्पीकर ओम विरला कितना निस्पक्चता के साथ इस मामले में कार्रवाई करते हैं। क्योंकि लाइब सेशन से पूरे देश भरके लोग जुरे होते हैं और लोग सभा की कारवाही पूरे देश भरके लोगों तक पहुंचती है तब लोग जब ये कहेंगे कि नए भारत में नए संसद भवन के अंदर वीपक्छी गुटकेक सांसद को सत्तारुड़ दलका रमेश विधूरी खुले आम गालियां दे रहा था कटवा कह रहा था मुला कह रहा था आतंकवादी कह रहा था भरवा कह रहा था और अतंकवादी कर रहा कह रहा था तब देश के प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी का सीना जो चौरा था वो सिमट नहीं गया क्या देश की ज आने बाद